सोनाली बेंद्रे ने कैंसर को लेकर बया किया अपना दर्द कैंसर की वज़ा से पूरी तरह से टूट गई थी आक्ट्रिस अपनी जर्णी को बताते हुए सोनाली हुई एमोशनल मिल क्या है ये पूरी खबर आईए जानते है एक दोर था जब फिल्म इंडस्ट्री में बॉलिवड आक्ट्रिस सोनाली बेंद्रे की नाम का सिक्का चलता था एक्ट्रिस के आक्टिंग का हर कोई दिवाना था लेकिन सोनाली की लाइफ उस समय बदल गई जब साल 2018 में उन्हें हाई ग्रेड कैंसर हो गया इस गंबिर विमारी का पता चलने के बाद आक्ट्रिस और उनका परिवार पूरी तरह से टूट गया लेकिन इतनी बड़ी मुश्किल आने के बाद भी आक्ट्रिस ने अपने आपको संभाला और अब वो एकदम ठीक है बतादी कि सोनाली बेंद्रे ने एक इंटिव्यू की दौरान अपनी कैंसर जर्नी को शेयर किया आक्ट्रिस ने बताया कि इस प्रक्रिया की दौरान मैंने बहुत कुछ सीखा है वो ये कहती नजर आई कि यदि आप चीजों से सबक नहीं लेते तो ये दुखत है ये उस पल की तरह होता है जो एक दूसरे को याद दिलाता है कि ये एक लक्ष नहीं बलकि महत्वपूर्ण प्रक्रिया है कैंसर से लड़ाई के बाद शरीर में जो भी चेंजिस हुए वो उनके जिन्दगी का सबसे कठीन दौर था सोनाली बेंदरे ने आगे बताया कि उनके शरीर में सरजरी के बाद 23-24 इंच के गहरे निशान हो गए थे और सरजरी के 24 घंटे बाद डॉक्टर्स उनको घर भीज़ना चाहते थे क्योंकि वो डर रहे थे कि आक्ट्रिस को और आपकी क्या राहे हैं नीचे कॉमेंट्स करके हमें जरूर बताईए और बॉलेवड नाफ को सब्सक्राइब करना ना भूलिए